हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं pc institute. तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं twelfth JAC board model paper chemistry 2023। इससे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव कर चुके हैं, आज हम लोग क्या करेंगे, सब्जेक्टिव करेंगे। क्या करेंगे, सब्जेक्टिव। देखिए सब्जेक्टिव में क्या है, तीन टाइप का क्वेश्चन है। फर्स्ट वन टू सेवन क्वेश्चन में आपको फाइव क्वेश्चन सॉल्व करना है और नेक्स्ट एट टू फोर्टीन में सेवन क्वेश्चन है, वहां पे भी आपको फाइव क्वेश्चन सॉल्व करना है। और फोर्टीन टू नाइनटीन जो फाइव मार्क्स का है, फाइव क्वेश्चन है, वहां पे आपको थ्री क्वेश्चन सॉल्व करना है। लेकिन हम लोग पूरा यहाँ पे मॉडल पेपर को सॉल्व करते हैं। आइए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, give an example of aerosol. क्या एरोसॉल, समझिए एरोसॉल ये क्वेश्चन कहाँ से है, सरफेस केमिस्ट्री से है और किस टॉपिक से है, कोलाइड से है। कोलाइड किसे बोलते हैं, जिसमें पार्टिकल का रेंज वन नैनोमीटर टू वन थाउजेंड नैनोमीटर होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कोलाइड्स बोलते हैं। कोलाइड को आप सॉल्यूशन से कंपेयर कर सकते हैं। जिस टाइप के सॉल्यूशन में एक सॉल्यूट और सॉल्वेंट होता है, उसी टाइप से कोलाइड में क्या होता है, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम होता है। सॉल्यूट डिस्पर्स फेज के, से, के जैसा और सॉल्वेंट डिस्पर्सन मीडियम के जैसा। तो अब आते हैं एरोसॉल। एरोसॉल क्या होता है, जब सॉलिड या फिर गैस किस, देखिए एरोसॉल क्या है, जब हम लोग सॉलिड को गैस में डिजॉल्व करते हैं या फिर लिक्विड को गैस में डिजॉल्व करते हैं, उसे भी हम लोग क्या बोलते हैं, एरोसॉल बोलते हैं। यानी समझिए सॉलिड को गैस में डिजॉल्व कर रहे हैं या लिक्विड को गैस में डिजॉल्व कर रहे हैं तो क्या कहलाता है, एरोसॉल कहलाता है। यानी डिस्पर्स फेज आपका क्या हुआ, या तो सॉलिड या फिर क्या होगा, लिक्विड होगा। क्या होगा, लिक्विड। लेकिन डिस्पर्सन मीडियम क्या होना चाहिए, गैस होना चाहिए, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, एरोसॉल बोलेंगे। अब देखिए सॉलिड गैस में या लिक्विड गैस में, देखिए गैस गैस का ये कोलाइडल नहीं होता तो मिक्सर हो जाता है। तो यहाँ पे मेनली क्या है, सॉलिड गैस में डिजोल्व हो रहा है, लिक्विड गैस में डिजोल्व हो रहा है, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, एरोसॉल बोलेंगे। एग्जाम्पल क्या होगा, स्मोक या फिर फोग, क्लाउड, डस्ट, ये सब आप लिख सकते हैं एग्जाम्पल में किसका, एरोसॉल का। तो देखिए क्या यही सिर्फ आता है एग्जाम में, नहीं, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट हो जो आपको याद रखना होगा। जैसे इमल्सन। इमल्सन किसे बोलते हैं, जब आपका डिस्पर्स फेज लिक्विड होगा और डिस्पर्सन मीडियम भी लिक्विड होगा, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, इमल्सन बोलेंगे। और एग्जाम्पल क्या है, मिल्क, हेयर क्रीम या फिर बटर, ये भी इमल्सन पूछता है। इसके बाद एक और एग्जाम में ज्यादा पूछता है जेल। जेल किसे बोलते हैं, जब लिक्विड को सॉलिड में डिजोल्व किया जाता है, यानी डिस्पर्स फेज लिक्विड और डिस्पर्सन मीडियम क्या, सॉलिड, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, जेल बोलते हैं। एग्जाम्पल क्या है, चीज और जेलीज। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर टू क्या है? What is metallurgy? समझिए मेटलर्जी होता क्या है। हम लोग कोई भी मेटल जो अर्थ क्रस्ट से निकालते क्या वो प्योर होता है? नहीं, बहुत सारा डस्ट होता है, बहुत सारा इंप्योरिटी होता है। निकालने के बाद बड़ा बड़ा चट्टान के फॉर्म में निकालते हैं, फिर उसे छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक करते हैं, फिर उसे डस्ट पार्टिकल हटाते हैं जिसे हम लोग गैंग बोलते हैं। कहने का मतलब है मेटलर्जी क्या होता है, अर्थ क्रस्ट से जब मेटल निकालते हैं और उसे प्योर करने तक सारा प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे? मेटलर्जी बोलेंगे। यानी समझिए, अर्थ क्रस्ट से मेटल निकालें जो इंप्योर स्टेट में है, प्योर करने तक जितना सारा प्रोसेस हुआ इन्हीं प्रोसेस को क्या बोलते हैं? मेटलर्जी बोलते हैं। तो एनसीईआरटी डेफिनेशन देखिए, the entire scientific and technological process used for isolation of the metals from its ore is known as metallurgy. कोई दिक्कत? अब देखिए, अगर ये डेफिनेशन आपको टफ लग रहा है तो आप ये भी कर सकते हैं, metallurgy is defined as a process that is used for the extraction of metal in their pure form. ये आपका क्या हुआ? मेटलर्जी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number third, among hydride of group 15 element which has lowest boiling point. समझिए, ग्रुप 15 एलिमेंट किसे बोलते हैं? Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. इसे हम लोग कैसे याद करते हैं? नाना पाटेकर, ऐश्वर्या सब, नाने नाना पाटेकर, ऐश्वर्या सब बीमार। इस टाइप से आप याद कर सकते हैं ग्रुप 15 एलिमेंट को। अब यहाँ पे क्या बोला, उसका हाइड्राइड यानी ये किससे रिएक्शन कर रहा है? हाइड्रोजन से। तो एच थ्री, यहाँ पे भी क्या होगा? एच थ्री, एच थ्री, और यहाँ पे भी क्या होगा? H three. यहाँ पे आपसे क्या बोला गया है कि ग्रुप 15 एलिमेंट में लोवेस्ट बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। समझिए, जब हम टॉप टू बॉटम आते हैं, क्या आते हैं? टॉप टू बॉटम, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? इंक्रीज करता है। क्या होता है? इंक्रीज करता है। तो उस हिसाब से देखें तो लोवेस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका होना चाहिए? अमोनिया का होना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि अमोनिया एक स्मॉलर, नाइट्रोजन क्या है? स्मॉलर एलिमेंट, और यहाँ पे लोन पेयर है। और याद कीजिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाने के लिए क्या चाहिए? हाइड्रोजन और फोन, यानी फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। तो यहाँ पे नाइट्रोजन प्रेजेंट है तो ये आपस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना लेता है और इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? इंक्रीज कर जाता है। सिर्फ पी एच थ्री फॉस्फीन से नहीं, आर्सेनिक से भी ज्यादा हो जाता है किसका? अमोनिया का। तो सबसे कम कौन हुआ? पी एच थ्री, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? फॉस्फीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फॉस्फीन। तो ग्रुप 15 एलिमेंट, ग्रुप 15 एलिमेंट में लोवेस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका होता है? फॉस्फीन, यानी पी एच थ्री का। किसका? पी एच थ्री का। ये आपका हो गया आंसर फॉस्फीन। ये नहीं है, ये अमोनिया है, ये क्या है? Phosphine, P H three. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number four, how many unpaired electron are present in M N two plus ion. देखिए एम एन क्या है? मैंगनीज। याद कीजिए आप, मैंगनीज का एटॉमिक नंबर क्या होता है? 25। कितना होता है? 25। तो चलिए इसका एटॉमिक नंबर देखते हैं। तो क्या होगा? आर्गन, ये हो गया।
आर्गन, उसके बाद क्या होगा? फोर एस टू, आर्गन कितना? Eighteen, two twenty, three D five, three D five. ये होता है किसका? एम एन का। लेकिन एम एन का तो नहीं बोला है, किसे का बोला है? एम एन प्लस टू का। तो देखिए एम एन प्लस टू यानी दो इलेक्ट्रॉन यहां से बाहर चला जाएगा, तो एम एन प्लस टू का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? आर्गन। और यहां पे देखिए एस से दो इलेक्ट्रॉन चला गया तो यहां पे क्या बचेगा? थ्री डी फाइव। अब यहाँ फाइव देखें, थ्री डी फाइव को, तो डी ऑर्बिटल कितने? Five, one two three four, तो वन टू थ्री फोर फाइव। तो टोटल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना हुआ यहाँ पे? फाइव हुआ, टोटल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फाइव। तो how many unpaired electron are present in M N plus two ion? तो कितना इलेक्ट्रॉन होगा? फाइव इलेक्ट्रॉन होगा, जो टोटल क्या होगा? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number five, what type of hybridization is involved in the geometry of square planar. देखिए ये क्वेश्चन मेनली है किससे? कोऑर्डिनेशन ज्योमेट्री से, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो आपका चैप्टर है। तो यहाँ पे हम इसे ज्यादा एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं, सिर्फ हम बता सकते हैं क्या होता है। इसका होता है D S P two, D S P two. आप सोच रहे होंगे एस पी टू आके डी क्यों आ गया, तो स्क्वायर प्लेनर का होता है ये, क्योंकि स्क्वायर प्लेनर का क्या बोला है? ज्योमेट्री बोला है। यही अगर ये बोलता ऑक्टाहेड्रल का ज्योमेट्री, तब क्या हो जाता? एस पी थ्री डी होता। ऑक्टाहेड्रल का क्या होता है? एस पी थ्री डी होता है। लेकिन किसका बोला है? स्क्वायर प्लेनर का। तो स्क्वायर प्लेनर का आपका क्या होगा? डी एस पी टू होगा। क्या होगा? D S P two. ध्यान दीजिए, हम टिक लेफ्ट से लिखते हैं, थोड़ा अपोजिट मारते हैं, कंफ्यूज मत कीजिएगा। ये क्या होगा? D S P two. आइए next question, write the IUPAC name. IUPAC name किसका दिया हुआ स्ट्रक्चर। तो जब भी देखिए, जब दो फंक्शनल ग्रुप आता है, क्या दो फंक्शनल ग्रुप, तो हम एक को रेफरेंस देते हैं, दूसरे को क्या मान लेते हैं? ब्रांच मानते हैं। तो हम किसे रेफरेंस देंगे? तो देखिए, आप ज्यादा आप इलेवेंथ क्लास में पढ़े होंगे, जब पॉली हाइड्रोक्सी नेमिंग हम लोग करते हैं, पॉली ग्रुप, जब पॉली फंक्शनल ग्रुप होता है तो बहुत ज्यादा होता है, लेकिन आप ज्यादा नहीं, आप तीन चार याद रखिए, आपका पॉली जो ग्रुप आएगा, यानी more than one functional group आएगा, तो कभी कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। फर्स्ट याद कीजिए सी डबल ओ एच, इसका प्रीफिक्स यूज नहीं होगा, हमेशा क्या होगा, ये सफिक्स होगा। इसके नीचे क्या होता है, इसके नीचे आपका होगा एल्डिहाइड सी एच ओ, इसके नीचे आपका क्या होगा कीटोन, और यहाँ पे क्या होगा ओ एच होगा। क्या होगा ओ एच। जब ओ एच क्या OH जब ब्रांच होता है तो इसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? हाइड्रोक्सी यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? हाइड्रोक्सी। तो ये आपका ऑर्डर होता है किसका? पॉलीफंक्शनल ग्रुप का। तो देखिए यहाँ पे दो फंक्शनल ग्रुप, क्या क्या? एल्डिहाइड और कौन? अल्कोहल। तो ऑर्डर में देखिए अल्कोहल नीचे है, एल्डिहाइड क्या है? ऊपर में है। That means aldehyde मेरा अब यहाँ पे क्या होगा? फंक्शनल ग्रुप होगा और OH मेरा ब्रांच के जैसा बिहेव करेगा। अब वो फंक्शनल ग्रुप नहीं होगा। जब OH ब्रांच बनता है तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? हाइड्रोक्सी यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? हाइड्रोक्सी। तो चलिए CHO मेरा ब्रांच, ये फंक्शनल ग्रुप है तो इसे रेफरेंस देंगे। नंबरिंग कीजिए वन टू थ्री फोर फाइव। अब देखिए ब्रांच क्या क्या आपका है, फोर पे क्या है? मिथाइल ग्रुप, थ्री पे क्या है? हाइड्रोक्सी ग्रुप। तो अल्फाबेटिकल में पहले कौन आएगा? हाइड्रोक्सी आएगा। तो इसका नेमिंग क्या होगा? थ्री हाइड्रोक्सी, थ्री हाइड्रोक्सी और क्या है? फोर पे methyl, four methyl, three hydroxy four methyl. अब टोटल नंबर ऑफ कार्बन देखिए कितना है, फाइव। तो फाइव के लिए क्या यूज करते हैं? पेंट। फाइव के लिए पेंट, सिंगल बॉन्ड के लिए ए एन और एल्डिहाइड के लिए क्या? अल। तो यहाँ पे क्या होगा? अल। पेंटानल आप डायरेक्ट लिख सकते हैं या पेंटेन वन अल भी लिख सकते हैं। तो ये आपका नेमिंग हुआ three hydroxy four methyl pentanal. सिर्फ आपको ये याद रखना है, दो फंक्शनल ग्रुप जब आता है तो एक ब्रांच बन जाता है। जब अल्कोहल ब्रांच बनता है तो उसे हम लोग ऑल ना लिख के क्या लिखेंगे? हाइड्रोक्सी लिखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number seven, write the right name of disease caused by deficiency of vitamin D. ये तो बहुत फेमस है। विटामिन डी के कमी से क्या होता है? रिकेट्स होता है। क्या होता है? रिकेट्स। रिकेट्स मेनली बच्चों में पाया जाता है। उसमें होता क्या है, जो हड्डी होता है, बोन्स जो होता है क्या होता है? सॉफ्ट यानी मुलायम हो जाए, कमजोर होता है, और बेंट यानी एक शेप में नहीं रहता, हल्का टेढ़ा मेढ़ा जैसा हो जाएगा। ठीक है, तो रिकेट्स में क्या होता है, हड्डी पूरा सॉफ्ट हो जाता है और बेंड हो जाता है। तो विटामिन डी के कमी से ये होने वाला बहुत ही फेमस डिजीज है जो मेनली बच्चों में होता है। तो ये क्या है? रिकेट्स। आइए, तो अब तक जो वन टू सेवन क्वेश्चन था ये आपका क्या है, वन मार्क्स का क्वेश्चन था। इन सेवन में से आपको फाइव सॉल्व करना है। अब देखिए एटीन टू फोर्टीन में भी फाइव क्वेश्चन है, सेवन क्वेश्चन है, लेकिन आपको फाइव क्वेश्चन सॉल्व करना है जो क्या है, थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the order of reaction, what is the order of reaction, what is the unit of first order reaction. समझिए ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होता क्या है। एक्चुअल में जो रिएक्टेंट होता है उसके कॉफिशिएंट पे ऑर्डर डिपेंड नहीं करता है। हम हो सकता है कभी डिपेंड कर जाए, लेकिन हंड्रेड परसेंट डिपेंड नहीं करता है। तो यहाँ पे एक नया कंसंट्रेशन आता है जो किससे पता चलता है, रेट लॉ से। किससे? रेट लॉ से। पहले आप इसका डेफिनेशन देखिए।
The order of a chemical reaction is defined as the sum of the power of the concentration of the reactant in the rate law of chemical reaction. तो ऑर्डर क्या है समझते हैं। देखिए मान लीजिए आप यहाँ पे एक रिएक्शन लीजिए, क्या है, A A plus B B product दिया, तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा, K A to the power X B to the power Y. ये एक्स और वाई क्या है, न्यू कंसंट्रेशन टर्म है, hundred percent small A small B के इक्वल नहीं होगा। जो न्यू कंसंट्रेशन टर्म आता है उन्हीं को ऐड करते हैं तो ये मेरा क्या निकलता है, ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन, यानी ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन क्या होगा, एक्स प्लस वाई होगा। चलिए अब यहाँ पे आपसे क्या पूछा है, यूनिट पूछा है किसका, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का। तो कोई जरूरी है कि हर समय फर्स्ट ऑर्डर पूछ सकता है? नहीं, जीरो ऑर्डर पूछ सकता है, टू ऑर्डर पूछ सकता है। तो कहने का मतलब यहाँ पे आपको एक कॉमन फॉर्मूला याद रखना होगा। ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन का कॉमन फॉर्मूला क्या होता है, mole per litre one minus N per second. किसका बोला है, फर्स्ट ऑर्डर का। तो फर्स्ट ऑर्डर का बोला है, that means N का वैल्यू क्या होगा, वन होगा। एन का वैल्यू क्या होगा, वन। अब आते हैं हम लोग निकालते हैं order of the reaction. Order of reaction किसका, फर्स्ट ऑर्डर का। तो एन की जगह पे आप वन पुट कीजिए, तो यहाँ पे वन पुट कीजिए तो मोल पर लीटर यहाँ पे क्या है, वन माइनस वन पर सेकेंड। देखिए वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो। तो any term to the power zero equal to क्या होता है, वन, यानी यूनिट क्या होगा, पर सेकेंड होगा। क्या होगा, पर सेकेंड होगा। अब देखिए अगर ये पूछ देता कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन का यूनिट क्या होगा, किसका, जीरो ऑर्डर का, तो इसी फॉर्मूला में हम क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे, n equal to zero, n equal to zero. तो जीरो ऑर्डर का रेट यहाँ पे यूनिट क्या हो जाएगा, जब यहाँ पे पुट कीजिएगा तो क्या होगा, mole per litre one minus zero per second. ये हमेशा पर सेकेंड ही होगा, वन माइनस जीरो क्या होगा, वन ही होगा। तो any time to the power equal to one, यानी सेम चीज हो जाएगा। तो यूनिट देखिए यहाँ पे आपका क्या होगा जीरो ऑर्डर का, mole per litre per second. तो कोई दिक्कत, इस टाइप से आप सिर्फ फर्स्ट ऑर्डर का नहीं, जीरो ऑर्डर का, सेकेंड ऑर्डर का, किसी भी ऑर्डर का आप यूनिट निकाल सकते हैं। ये आपका फॉर्मूला है, आपको याद रखना होगा, mole per litre one minus N per second. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, write difference between physisorption and chemisorption. देखिए ये क्वेश्चन आपका किससे है, सरफेस केमिस्ट्री से है। दोनों क्या है, सरफेस फेनोमेना है। क्या है, सरफेस फेनोमेना। लेकिन फिजियोसॉर्प्शन में जो होता है ये केमिकल नहीं प्रोसेस से नहीं होता है, लेकिन केमियोसॉर्प्शन में क्या होता है, केमिकल रिएक्शन के थ्रू होता है। तो डिफरेंस देखते हैं। फिजियोसॉर्प्शन क्या होता है, it arises because of van der Waals forces. यहाँ पे वंडरवाल फोर्स से होता है। लेकिन केमियोसॉर्प्शन में क्या होता है, केमिकल बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। किसका, केमिकल बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। सेकंड पॉइंट देखिए क्या है फिजियो में, it is not specific in nature. ये स्पेसिफिक नहीं होता है, लेकिन केमियो में क्या होता है, हाईली स्पेसिफिक इन नेचर होता है। ठीक है, देखिए हम लोग जानते हैं जब केमिकल रिएक्शन हो जाता है तो कभी रिवर्सिबल नहीं होता है। मिल्क से कर्ड बनना, अब कर्ड से तो मिल्क बनेगा नहीं क्योंकि वहां पे क्या हुआ, केमिकल रिएक्शन हुआ। तो इस टाइप से केमियोजॉर्प्शन क्या होता है, इरिवर्सिबल, लेकिन फिजियोजॉर्प्शन क्या होता है, रिवर्सिबल होता है। क्या होता है, रिवर्सिबल होता है। अब देखिए फोर्थ पॉइंट ज्यादा अगर आपको बड़ा लग रहा है ये लिखिए, क्योंकि हम एनसीईआरटी से कॉपी यहाँ पे किए हैं, नहीं तो फिजियोजॉर्प्शन में क्या होता है, लो टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है। क्या होता है, लो टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है। और केमियोजॉर्प्शन में क्या होता है, हाई टेम्परेचर होता है। क्या होता है, हाई टेम्परेचर। क्या होता है, हाई टेम्परेचर रिक्वायरमेंट होता है। तो ये आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, इंथैल्पी ऑफ एडजॉर्प्शन फिजियोजॉर्प्शन के लिए लो होता है 20 टू 40 किलो जूल और इंथैल्पी ऑफ एडजॉर्प्शन हाई होता है 80 टू 240 किलो जूल पर मोल। ये आप सरफेस केमिस्ट्री में बहुत ही फेमस क्वेश्चन है जो बहुत बार पूछा जा चुका है, आप इसे अच्छे से कर चुके होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है, कंप्लीट this reaction. क्या है, C H three C H two C H double bond C H two H B R peroxide. समझिए, जब भी अगर अल्कीन से एच बी आर रिएक्शन करेगा तो यहां पे चांसेस है एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगने का। लेकिन एंटी मार्कोनिकॉफ रूल कब लगता है, जब एच बी आर के साथ परऑक्साइड होगा। एच बी आर के साथ परऑक्साइड, अगर यहां पे परऑक्साइड नहीं होता तो मार्कोनिकॉफ रूल लगता। लेकिन आप याद रखिए एच सी एल अगर यहां पे होता, क्या होता, एच सी एल, तो यहां पे परऑक्साइड हो या ना हो हमेशा क्या लगेगा, मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा। लेकिन यहां पे एच बी आर है, इसके साथ में परऑक्साइड है, तो यहां पे ये क्या लगेगा, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। क्या लगेगा, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। अब देखते हैं एंटी मार्कोनिकॉफ रूल क्या होता है। जो आप ऐड कर रहे हैं, ठीक है, क्या जो आप ऐड कर रहे हैं उसका निगेटिव पार्ट उस कार्बन के पास जाएगा जिस कार्बन के पास ज्यादा हाइड्रोजन होगा। ये किसके अकॉर्डिंग, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। तो देखिए हम ऐड क्या कर रहे हैं, एच बी आर. जब ये ब्रेक होगा तो एच पे क्या होगा, पार्शियल पॉजिटिव, और बी आर पे क्या होगा, पार्शियल निगेटिव। तो निगेटिव पार्ट उस कार्बन के पास जाएगा जिस कार्बन के पास ज्यादा हाइड्रोजन होगा। तो डबल बॉन्ड है, यही तो ब्रेक होगा, यानी बी आर आएगा इस कार्बन के पास, क्योंकि यहाँ पे 2 हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे क्या जाएगा, एच जाएगा। तो फर्स्ट का मेरा प्रोडक्ट क्या होगा, ध्यान दीजिए, C H three C H two C H C H two, और यहाँ पे क्या आएगा, बी आर, और यहाँ पे आएगा हाइड्रोजन। ये देगा प्रो, कब, जब यहाँ पे परऑक्साइड होगा। अगर परऑक्साइड नहीं होता बी आर इस कार्बन पे आता, यानी Markovnikov rule. Markovnikov rule क्या होता है, निगेटिव पार्ट जो आप ऐड कर रहे हो उसका निगेटिव पार्ट उस कार्बन पे जाएगा जिस कार्बन के पास लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन होगा। कोई दिक्कत? चलिए तो अब देखिए ये फर्स्ट का हुआ, इसका क्या होगा, अगर आप आंसर देखना चाहें 1 2 3 4, क्या होगा, 1 ब्रोमो ब्यूटेन, इसका नेम क्या होगा, 1 ब्रोमो, फोर कार्बन के लिए but, single carbon single bond के लिए ए नहीं, तो क्या हुआ? वन ब्रोमो ब्यूटेन। आइए क्वेश्चन नंबर बी पे। क्वेश्चन नंबर बी को आप समझिए। क्वेश्चन नंबर बी यहाँ पे क्या है, C H three C H two B R A G C N. देखिए हम जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाए थे तो इसका कंसेप्ट वहां पे हम बता चुके हैं। यहाँ पे जब ए जी सी एन से रिएक्शन करता है कोई भी हेलो अल्केन तो क्या प्रोडक्ट देता है? आइसोसाइनाइड देता है। क्या देता है? आइसोसाइनाइड। चलिए पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। C H three C H two क्या है? C H three C H two B R, ये जब रिएक्शन करेगा ए जी सी एन से, किसके साथ? ए जी सी एन के साथ, तो यहाँ पे आइसोसाइनाइड प्रोडक्ट देता है। तो ये क्या हुआ? C H three C H two, और यहाँ पे क्या होगा? आइसोसाइनाइड यानी नाइट्रोजन से कनेक्ट होगा और A G B R side product देगा। आप साइड प्रोडक्ट लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं। तो ये आपका क्या है? वन टू टू कार्बन, तो इथाइल आइसोसाइनाइड, इथाइल आइसोसाइनाइड। चलिए अब समझिए, अगर यही क्वेश्चन होता, ये हम बता चुके हैं ऑब्जेक्टिव में, लेकिन फिर से समझिए, C H two B R, और अगर यहां पे होता क्या, ए जी सी एन के जगह पे के सी एन, क्या होता? के सी एन, तो यहां पे साइनाइड प्रोडक्ट देता, तब देखिए क्या बनता, C H three C H two, और यहां पे कार्बन से कनेक्ट होता, इसका नेम क्या होता है? इथाइल साइनाइड। क्या होता है? Ethyl cyanide. लेकिन जब ए जी सी एन रहेगा तो आइसोसाइनाइड प्रोडक्ट देगा। याद रखिएगा, ऐसा क्यों होता है बता चुके हैं। ये क्या होता है? आयनिक बॉन्ड होता है, और ये क्या होता है? कोवैलेंट बॉन्ड होता है, इसलिए। आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन पे, कंप्लीट this reaction. क्या करना है? कंप्लीट रिएक्शन करना है। सिंपल सा फंडा देखिए, C H three C H two O H P C L three, ये आपका फर्स्ट चैप्टर ऑर्गेनिक का first chapter halo alkane halo arene से है। बहुत ही फेमस फाइव रिएक्शन वहां पे, उनमें से एक रिएक्शन दिया हुआ है। तो चलिए इसे कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे होता क्या है, हेलो अल्केन बनता है, यानी प्रोडक्ट क्या बनेगा, C H three C H two, और यहाँ पे सी एल आएगा, क्या आएगा? सी एल, और प्रोडक्ट बाहर क्या जाएगा, H three P O three, H three P O three. जब यहाँ पे थ्री क्लोरीन है तो यहाँ पे आपको थ्री देना होगा, that means यहाँ पे भी आपको थ्री देना होगा बैलेंस करने के लिए। तो क्या बना? क्लोरोएथेन, और साइड में क्या निकला? एच थ्री पी ओ थ्री, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? Phosphorus acid. अगर H three P O four होता तो फॉस्फोरिक एसिड, ये क्या है? फॉस्फोरस या फिर ऑर्थोफॉस्फोरस। ये था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट।
आइए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, फेनॉल जब रिएक्ट करेगा कंसंट्रेटेड HNO3 और कंसंट्रेटेड H2SO4। ये देखिए बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, क्यों? अभी आइए देखते हैं यहाँ पे क्या लॉजिक होता है। फर्स्ट में जब भी कंसंट्रेटेड HNO3 होगा, क्या होगा? कंसंट्रेटेड HNO3, तो फेनॉल में जितना भी ऑर्थो पारा पोजीशन है हर एक पे क्या होगा? NO2 group जाएगा। क्या जाएगा? NO2 group. वैसे भी ये पहचान किसका है? नाइट्रेशन का। किसका? नाइट्रेशन का। और नाइट्रेशन में एडिंग मॉलिक्यूल क्या होता है? एडिंग मॉलिक्यूल होता है NO2। तो यहां पे क्या होगा? NO2, यहां पे ये NO2 और ये भी क्या होगा? NO2 होगा। लेकिन ये प्रोडक्ट कब देगा? जब कंसंट्रेटेड HNO3। Recording सही से हो रहा है या नहीं? हम्म, सही है। चलिए, मुझे लगा रिकॉर्डिंग सही से नहीं हो रहा है। आइए, तो यहां पे जब भी फेनॉल कंसंट्रेटेड HNO3 और कंसंट्रेटेड H2SO4 से जब रिएक्शन करेगा तो क्या प्रोडक्ट बनेगा? हर एक ऑर्थो पारा पोजीशन पे क्या आएगा? NO2 group आएगा। याद कीजिए ये बहुत ही फेमस कॉमन नेमिंग रिएक्शन है, इसी का नाम क्या होता है? Picric acid. क्या होता है? Picric acid. Picric acid ये बहुत बार पूछा हुआ है, पिक्रिक एसिड। अगर आप इसका आईयूपैक नेम देखें तो क्या होगा? नंबर कर दीजिए 1 2 3 4 5 6। तो आईयूपैक नेम क्या होगा इसका? 2 4 6 tri tri nitro, 2 4 6 trinitrophenol. ये क्या है? इसका आईयूपैक नेम है। अब समझिए जो हम कहना क्या चाह रहे थे, यही फेनॉल होगा बेंजीन और ये OH, लेकिन अगर यहां पे कंसंट्रेटेड HNO3 ना रह के यहां पे होगा क्या? डाइल्यूट। क्या होगा? डाइल्यूट HNO3 होगा, डाइल्यूट HNO3, तब नाइट्रेशन होगा लेकिन सेपरेट सेपरेट ऑर्थोपारा प्रोडक्ट देगा। That means यहां पे OH, ये कनेक्ट हुआ क्या? NO2 plus phenol OH, यहां पे आएगा NO2। ये क्या है? ऑर्थोनाइट्रोफेनॉल और ये पैरानाइट्रोफेनॉल। तो समझिए फर्क क्या है, जब कंसंट्रेटेड HNO3 होगा तो तीनों जगह पे क्या जाएगा? NO2 group जाएगा, पिक्रिक एसिड बनेगा। लेकिन जब डाइल्यूट HNO3 होगा तो क्या बनेगा? दो सेपरेट प्रोडक्ट बनेगा, ऑर्थोनाइट्रोफेनॉल और ये क्या है? पैरानाइट्रोफेनॉल। तो ये आपको याद रखना है, जब कंसंट्रेटेड तब प्रोडक्ट क्या और डाइल्यूट तब प्रोडक्ट क्या, यही कंसेप्ट है इस क्वेश्चन में। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को।
Question number 12, write three difference between DNA and RNA. देखिए डीएनए और आरएनए में क्या डिफरेंस है। शाहरुख खान को देखें, उसका बेटा को देखिए आर्यन खान, जस्ट डुप्लीकेट नजर आता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम लोग के बॉडी में एक डीएनए होता है जो हेरिडिटी को क्या करता है, कंटेन करता है, एक बॉडी से एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में लेके जाता है। तो हम यहाँ पे फर्क देखते हैं डीएनए और आरएनए में। तो फर्स्ट देखिए फोर्थ पॉइंट यही है, डीएनए क्या है, it is the main factor heredity, जो अभी हम आपको बताएँ सिमिलर ग्रुप, जैसे हम अपने मम्मी या पापा से मिलते जुलते, ये हेरिडिटी, तो ये किसके कारण होता है, डीएनए के कारण। लेकिन आरएनए क्या होता है, ये सिंथेटिक प्रोटीन होता है। क्या होता है, सिंथेटिक प्रोटीन। तो फर्स्ट डिफरेंस हो गया। सेकंड देखिए डीएनए आरएनए ये क्या होता है, एक न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, बेसिक यूनिट न्यूक्लियोटाइड होता है, जिसमें क्या क्या होता है, पेंटा पेंटोज शुगर होता है, फॉस्फोरिक एसिड होता है और नाइट्रोजनियस बेस होता है। तो शुगर में डीएनए में जो होता है डीऑक्सीराइबोज शुगर होता है। कौन होता है, डीऑक्सीराइबोज। लेकिन आरएनए में क्या होता है, जो शुगर होता है क्या होता है, राइबोज होता है। क्या होता है, राइबोज होता है। क्लियर। अब आते हैं जो नाइट्रोजनियस बेस होता है, फोर्थ टाइप का बेस। डीएनए में जो बेस होता है एडेनिन होता है, गुआनिन होता है, साइटोसिन होता है और फोर्थ नंबर पे थाइमिन होता है। क्या होता है, थाइमिन। लेकिन आरएनए में जो फोर्थ बेस होता है एडेनिन तो होगा, गुआनिन होगा, साइटोसिन होगा, लेकिन थायामिन नहीं होता है। थायामिन के जगह पे क्या होता है, यूरासिल होता है। तो डिफरेंस क्या है, डीएनए में कौन सा बेस होता है, थायमिन होता है, लेकिन आरएनए में जो बेस होता है कौन सा बेस होता है, यूरासिल होता है। ठीक है, आइए नेक्स्ट, डीएनए जो होता है डबल स्टैंडर्ड फॉर्म का होता है, लेकिन आरएनए जो होता है सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म का होता है। तो ये मेन डिफरेंस था किसमें, डीएनए और आरएनए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 13 क्या है, distinguish between homopolymer and copolymer. देखिए होमोपॉलीमर किसे बोलते हैं, ये मेनली पॉलीमर से है। होमोपॉलीमर क्या होता है, मेनली पॉलीमर होता क्या है, छोटा छोटा यूनिट मिलके एक बड़ा कंपाउंड बनाता है। ठीक है, किसमें, पॉलीमर में। तो छोटा छोटा यूनिट मिलके जो बड़ा कंपाउंड बन रहा है वो पॉलीमर कहलाया, लेकिन छोटा छोटा यूनिट क्या कहलाया, मोनोमर कहलाता है। क्या कहलाता है, मोनोमर। जब सेम टाइप का मोनोमर होगा तो क्या कहलाएगा, होमोपॉलीमर। जब डिफरेंट टाइप का मोनोमर होगा तो क्या कहलाएगा, कोपोलीमर। पहले ऐसा आप एग्जांपल से समझिए। यहाँ पे देखिए ये क्या है, एन इथेन, मतलब इथेन का एन मॉलिक्यूल है, यानी कोई दूसरा मॉलिक्यूल नहीं, इथेन इथेन ही रिपीट हो रहा है। तो यहाँ पे क्या बना, पॉलीथीन बना। क्या बना, पॉलीथीन। तो यहाँ सेम टाइप का मोनोमर रिपीट होकर पॉलीमर हुआ, पॉलीथीन बना। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, होमोपॉलीमर का। लेकिन आइए नाइलॉन सिक्स को आप देखिए, नाइलॉन सिक्स किससे बना है, यहाँ बना है हेक्सामिथाइल डाइएमीन और ये मेरा क्या है, एडिपिक एसिड। जब हेक्सामिथाइल डाइएमीन और एडिपिक एसिड मिला तब क्या बना, नाइलॉन सिक्स सिक्स। ये भी यहाँ पे एन मॉलिक्यूल होगा, ये भी एन मॉलिक्यूल होगा और एन वाटर ऑफ मॉलिक्यूल जाएगा और कंबाइंड होके एन बनता है। तो कहने का मतलब नाइलॉन सिक्स सिक्स में जो मोनोमर है देखिए टू डिफरेंट है, हेक्सामिथाइल डाइमीन और क्या, एडिपिक एसिड। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, कोपॉलीमर का। लेकिन इथेन इथेन आपस में रिपीट होकर पॉलीथीन बना, तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, कोपोल सॉरी होमोपॉलीमर का। कोई दिक्कत? अब आते हैं इसका डिफरेंस देखते हैं। तो देखिए it is a polymer that is made up of only one type of monomer, only one type of monomer. लेकिन कोपॉलीमर क्या होता है, ये टू और मोर टाइप ऑफ मोनोमर होता है। ये पहला difference. It is often simple structure, क्योंकि सेम टाइप का जब रिपीट होगा तो सिंपल स्ट्रक्चर बनेगा, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट टाइप का मोनोमर होगा तो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनता है। क्या बनता है, कॉम्प्लेक्स। ये पूरा क्या है, स्ट्रक्चर है। Consist of single species of repeating unit, क्योंकि सेम टाइप का है तो सेम टाइप का मोनोमर ही बार बार रिपीट होगा। लेकिन कोपॉलीमर में क्या होगा, रिपीटिंग जो मॉलिक्यूल होगा टू और मोर टाइप का होगा। एग्जाम्पल पीवीसी, पॉलीथीन, टेफ्लॉन वगैरह। इसका एग्जाम्पल क्या हुआ, ब्यूना एस, नाइलॉन सिक्स सिक्स, ये सब किसका एग्जाम्पल, कोपॉलीमर का। कोई दिक्कत? चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 14, water tranquilizer write one example, और सेकंड में क्या है, water analgesic write one example. देखिए ट्रांक्विलाइजर होता क्या है, मेनली जो होता है ये माइंड के टेंशन को कम करता है। किसके? माइंड के टेंशन को कम करेगा। यानी मेनली बोला जाए तो ये आपके एजिटेशन को, एंजाइटी को, ये सबको कम करता है। लेकिन एनाल्जेसिक क्या होता है, एनाल्जेसिक मेनली ये क्या होता है, रिलीफ पेन को करता है, यानी पेन किलर जो क्या होगा, एक एनाल्जेसिक होगा। पहले आप डिफरेंस देखिए, ट्रांक्विलाइजर क्या है, ट्रांक्विलाइजर क्या होता है, tranquilizer is a drug that is designed for the treatment of anxiety, fear, tension, agitation and disturbance of the mind, specifically to reduce state of anxiety and tension. यानी थोड़ा थोड़ा पागलपन भी जो होगा वहां पे जो मेडिसिन यूज होगा तो उससे हम क्या बोलेंगे, ट्रांक्विलाइजर को यूज करेंगे। किसे यूज करेंगे, ट्रांक्विलाइजर को। एग्जाम्पल देखिए क्या है, इक्वानिल है। इस टाइप से यहाँ पे वन एग्जाम्पल बोला, लेकिन यहाँ पे थ्री एग्जाम्पल लिखा हुआ है। अब आइए एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक मेनली क्या होता है, पेन किलर, यानी बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन है, पेन को रिलीफ करने के लिए जो हम मेडिसिन लेते हैं उसी मेडिसिन को हम क्या बोलते हैं, एनाल्जेसिक बोलते हैं। तो analgesic are a class of medication design specifically to relieve pain. ये पॉइंट आपको याद रखना है, जो पेन को रिलीव करने के लिए जो मेडिसिन लेते हैं क्या होता है, एनाल्जेसिक होता है। ट्रांक्विलाइजर क्या होता है, माइंड को, जो माइंड डिस्टर्ब होता है उसको ठीक करने के लिए ट्रांक्विलाइजर को यूज किया जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, तो देखिए 18 टू 14 7 क्वेश्चन था, इनमें से आपको 5 क्वेश्चन सॉल्व करना था जो 3 मार्क्स का है। अब देखिए 15 टू 19 ये 5 क्वेश्चन है, 5 मार्क्स का है, यहाँ पे आपको 3 क्वेश्चन सॉल्व करना है। आइए क्वेश्चन नंबर 15 देखें, write short notes on diamagnetic, paramagnetic, ferromagnetic. Difference समझिए। डायमैग्नेटिक क्या होता है? Diamagnetic substance are weakly repelled by magnetic field. Diamagnetic क्या होगा? वीकली रिपेल्ड करेगा। ऐसा क्यों होता है? Diamagnetic, diamagnetism is shown by those substance in which all the electron are paired. हर एक इलेक्ट्रॉन क्या होता है? पेयर्ड होता है। कहने का मतलब डायमैग्नेटिज्म क्या होगा? ऐसा मैग्नेट जो क्या होगा, वीकली रिपेल करेगा किसमें? मैग्नेटिक फील्ड में। रिपेल क्यों करेगा? क्योंकि यहां पे एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, सबका सब क्या होगा? पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा। इसका फेमस एग्जांपल वाटर को आप हमेशा याद रखिएगा। वाटर किसका एग्जांपल है? डायमैग्नेटिज्म का। किसका? डायमैग्नेटिज्म का। अब यहां पे देखते हैं paramagnetism. Paramagnetism, paramagnetism substance are weakly attract. Diamagnetism क्या था? वीकली रिपेल्ड, और पैरामैग्नेटिज्म वीकली अट्रैक्ट। तो वीकली अट्रैक्ट क्यों होगा? क्योंकि यहां पे प्रेजेंस ऑफ वन और मोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, यानी कहने का मतलब यहां पे कुछ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है जिसके कारण ये क्या होता है? वीकली अट्रैक्ट होता है। वीकली अट्रैक्ट होगा तो वीकली अट्रैक्ट होता है, जिसके कारण इसे हम क्या बोलते हैं? टेम्पोररी मैग्नेट बोल सकते हैं। क्या बोलते हैं? टेम्पोररी मैग्नेट, क्योंकि मैग्नेटिक के, मैग्नेट के प्रेजेंस में ये कैसा बिहेव करता है? मैग्नेट के जैसा। एग्जाम्पल समझिए पैरामैग्नेटिक का। मान लीजिए ये आपके पास मैग्नेट है, क्या है? मैग्नेट। कोई आयरन, आयरन का यहाँ पे कील ले लीजिए। अब ये है क्या? आयरन का कील है, मैग्नेट तो ये मेरा है, ये मेरा क्या है? मैग्नेट, ये आयरन का कील है। लेकिन आप दूसरा आयरन का कील लीजिएगा तो आप इसमें अगर लीजिएगा तो यहाँ पे ये मैग्नेट के जैसा बिहेव करेगा, लेकिन आप मैग्नेट को हटा दीजिए तो ये आयरन का कील मैग्नेट के जैसा बिहेव नहीं करेगा। इसलिए पारा मैग्नेट को क्या बोला जाता है? टेम्पोररी मैग्नेट बोला जाता है। आइए यहाँ पे next ferromagnetism. Ferromagnetism the substance that are strongly attract, क्या होता है? स्ट्रांगली अट्रैक्ट होता है बाय मैग्नेटिक फील्ड, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? फेरोमैग्नेटिज्म। क्या एग्जांपल है? Iron, cobalt, nickel. अब चलिए फिर से समझते हैं। डायमैग्नेटिज्म वीकली रिपेल करेगा, पैरामैग्नेटिज्म वीकली अट्रैक्ट करेगा, फेरोमैग्नेटिज्म स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेगा। फिर से देखिए, डायमैग्नेटिज्म क्या वीकली रिपेल कर रहा है, क्यों? वहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। पैरामैग्नेटिज्म वीकली अट्रैक्ट करेगा, क्यों? क्योंकि कुछ वहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। फेरोमैग्नेटिज्म स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेगा और यही मैग्नेट जैसा होता है, यानी यही एक मैग्नेट होता है। तो इनमें से मैग्नेटिक प्रॉपर्टी सबसे ज्यादा किसका होगा? फेरोमैग्नेटिज्म का। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Question number 16, write Faraday's law of electrolysis. Faraday's law of electrolysis समझिए, फैराडेज टू लॉ दिया है। हम लोग जब इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में क्या पढ़े हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस पढ़े हैं, तो वहां पे क्या देखें कि जब भी इलेक्ट्रोलाइसिस हो रहा है तो इलेक्ट्रोड पे सब्सटेंस डिपॉजिट हो रहा है। डिपॉजिट हो रहा हो तो पढ़े, लेकिन कितना डिपॉजिट होगा वहां पे नहीं पढ़े, तो कितना अमाउंट डिपॉजिट होगा ये बताएगा हमको फैराडेज लॉ। कौन बताएगा? Faraday's law. तो फैराडेज फर्स्ट लॉ क्या है? Faraday's first law of electricity electrolysis state that the mass of a substance deposited at any electrode is directly proportional to the amount of charge passed. ये आपका क्या है? First law. मान लेते हैं क्या बोल रहा है यहाँ पे कि इलेक्ट्रोड पे जो मास डिपॉजिट होगा वो मास किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, जो आप उसमें चार्ज पास कर रहे हैं। मान लीजिए डब्ल्यू, डब्ल्यू क्या है, जो मास डिपॉजिट हो रहा है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका होगा, चार्ज जो पास करे, चार्ज को मान लें क्या, क्यू। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हटाते हैं क्या होगा, W equal to Z Q. अब फार्मूला पढ़ेंगे, पढ़े हैं I equal to क्या होता है, Q by T, I equal to Q by T. तो यहां से हम Q equal to क्या लिख सकते हैं, I into T, I into T. तो यहां पे देखिए ये फार्मूला क्या बन के आया, Z equal to I into T. चलिए इक्वल टू क्या है, Z into I into T. ये आपका है फैराडेज फर्स्ट लॉ। अब समझते हैं मेनली यहां पे क्या होता है, Z कैसे निकालते हैं। तो देखिए Z equal to क्या होता है, इक्विवेलेंट वेट, क्या चीज, equivalent weight by Faraday's constant, by Faraday's constant, Faraday's constant. ये आपको टफ लग रहा होगा, तो हम इसे कैसे निकालेंगे? तो सिंपल आप जब भी Z लिखिएगा तो Z equal to आपका क्या होगा, ध्यान दीजिए, इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, molecular mass by N, N क्या होता है, number of transfer of electron. तो यहां पे लिख सकते हैं direct Z equal to molar mass या फिर मोलिक्यूलर मास। तो चलिए हम यहां पे लिख रहे हैं शॉर्ट में molar mass, molar mass by N। और फैराडेज कांस्टेंट क्या होता है, 96500। ये आप Z का वैल्यू पुट कर सकते हैं। मोलर मास आप किसी का भी, जैसे O2 होगा तो मोलिकुलर मास आसानी से निकाल सकते हैं, वाटर होगा, कॉपर होगा, जो भी होगा आप मोलिकुलर मास निकाल सकते हैं। तो मोलर मास बाय ये तो कांस्टेंट होगा 96500, एन क्या होगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो ट्रांसफर होगा। एक क्वेश्चन भी दिया उस पर हम लोग सॉल्व करेंगे। आइए फैराडेज सेकेंड लॉ क्या होता है, masses of different element liberated at electrode when same magnitude of electric charge is passed through two or more electrolytic cell। और जो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल होगा वो किस में कनेक्ट होगा, सीरीज में।
are directly proportional to the to their chemical equivalent weight. तो अगर देखा जाए, जब दो सीरीज को क्या कर रहे हैं हम, सीरीज में दो इलेक्ट्रोलाइट को, हम दो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल को सीरीज में कनेक्ट कर रहे हैं, और जब सीरीज में कनेक्ट होता है तो करंट क्या होता है, कांस्टेंट होता है। That means कहने का मतलब है ये जो सेकेंड लॉ आया है फर्स्ट लॉ से ही आया है। समझिए, मान लेते हैं टू इलेक्ट्रोलाइट है, टू इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जिसमें मास डिपॉजिट हुआ डब्ल्यू वन और एक में क्या डब्ल्यू टू। क्या बोल रहा है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा equivalent weight E one by E two. E one यहाँ पे क्या है, इक्विवेलेंट वेट है। तो ये है आपका सेकेंड लॉ ऑफ किसका, फैराडेज का। अभी हम आपको बताएं इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, E equal to equivalent weight. कैसे निकालेंगे हम लोग ई का वैल्यू, ध्यान दीजिए, इक्विवेलेंट वेट ई का वैल्यू हम लोग निकालेंगे molar mass, molar mass by N. यहाँ पे एन क्या है, number of transfer of electron. अगर एसिड होगा तो जितना H plus donate करेगा वो यहाँ पे क्या होगा, एन होगा। बेस होगा तो जितना OH माइनस डोनेट करेगा तो जितना नंबर होगा एन होगा। लेकिन यहाँ पे मास डिपॉजिट हो रहा है तो यहाँ पे एन मेनली क्या होगा, जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा। देखते हैं क्वेश्चन पे, इसी का सेकेंड पार्ट में क्वेश्चन दिया हुआ है। देखिए क्या है, 2 ampere electric current is pass through aqueous solution of copper chloride CuCl2 for 30 minutes, what amount of copper will deposited at cathode. आपका ये फर्स्ट लॉ से ये क्वेश्चन बन जाएगा, क्वेश्चन नंबर बी। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए सेम क्वेश्चन यहाँ पे हम लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे करंट आपको आई कितना दिया हुआ है, 2 एम्पियर। आई कितना है, 2 ampere. Is pass through aqueous solution of copper chloride CuCl2 for 30 minutes. देखिए टाइम कितना दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है 30 मिनट्स। लेकिन याद रखिएगा इस फॉर्मूला में जब भी आप यूज कीजिएगा टाइम तो हमेशा सेकंड में यूज कीजिएगा। तो 30 मिनट को सेकंड में कन्वर्ट कीजिए, 30 इंटू सिक्सटी कितना हो गया, 1800 सेकंड। चलिए टाइम पता चल गया, क्या डिपॉजिट हो रहा है, कॉपर क्लोराइड किस पे, amount of copper will deposited at cathode, at cathode. तो देखिए कॉपर क्लोराइड CuCl2, अगर इसका सॉल्यूशन होगा तो देखिए ये क्या होगा, Cu plus two plus two C L minus. कहने का मतलब Cu plus two ये जो है डिपॉजिट हो रहा है कहां पे, इलेक्ट्रोड पे, तो ये सॉलिड में। तो देखिए कितना इलेक्ट्रॉन लिया होगा, 2 इलेक्ट्रॉन, तब तो Cu plus two charge से Cu पे गया होगा, यहाँ पे प्लस टू चार्ज, यहाँ पे जीरो, तो 2 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया होगा। That means यहाँ पे N का वैल्यू आपका क्या आ गया, 2 आ गया। N का वैल्यू क्या आया, 2। That means इस क्वेश्चन में हम क्या यूज करेंगे, N का वैल्यू हम क्या यूज करेंगे, 2 यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, 2। अब चलिए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसे हम हटाते हैं, ये समझने के लिए किए थे हम लोग।
तो अभी हम लोग फर्स्ट लॉ से क्या देखे थे, W equal to क्या फॉर्मूला था आपके पास, W equal to Z into I into T, ये आपका फॉर्मूला था। Z अभी हम आपको क्या बताएं, molar mass, molar mass by N into Faraday's constant यानी nine six five double zero into I, I आपका करंट कितना है टू एम्पियर, टाइम कितना है एटीन हंड्रेड सेकेंड, ये हो गया। अब चलिए इसे सॉल्व करते हैं। कॉपर का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है आप जानते हैं sixty three point five, number of electron N का value two, Faraday's constant nine six five double zero into two into eighteen hundred. इसे आप सॉल्व कीजिएगा, ये टू जीरो, ये टू जीरो यहाँ से गया, टू टू से कट गया। जब इसे आप फाइनली सॉल्व कीजिएगा तो आपका आंसर आएगा one point one eight four gram. That means इतना ग्राम कॉपर कैथोड पे क्या होगा, डिपॉजिट होगा। तो फैराडेज लॉ हमको क्या बताता है, एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में कितना मास कैथोड पे डिपॉजिट हो रहा है। क्लियर? ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। आइए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है, draw the structure of the following compound. अब हमको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। देखिए मेनली यहाँ पे तो स्ट्रक्चर दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे इसका नेम भी पूछ सकता है, तो हम लोग नेम भी देखते चलेंगे या फिर ज्योमेट्री पूछता है। तो क्या क्वेश्चन किस टाइप का रहता है वो भी देखते हुए चलेंगे। फर्स्ट आपका क्या है, S three P O four. देखिए ये ऑक्सो एसिड ऑफ फॉस्फोरस है। क्या है, ऑक्सो एसिड ऑफ फॉस्फोरस। समझिए ऑक्सो एसिड ऑफ फॉस्फोरस का जनरल फार्मूला होता है P double bond O O H, यहां पे कुछ भी कनेक्ट होगा, ये जनरल फार्मूला होता है किसका, ऑक्सो एसिड ऑफ फॉस्फोरस का। अब हम लोग स्ट्रक्चर बनाते हैं ए का, क्या है H three P O four, तो ये तो मेरा स्ट्रक्चर होगा ही होगा, P double bond O O H, यहां पे इस टाइप से होगा। आप अगर इस फार्मूला से इसे कंपेयर कीजिए, फॉस्फोरस आ गया, कितने ऑक्सीजन, फोर, फोर में से टू ऑक्सीजन यूज हो चुका है, लेकिन यहाँ पे कितने ऑक्सीजन बचा हुआ है, टू ऑक्सीजन। हाइड्रोजन थ्री है, थ्री हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन यूज हुआ, यानी मेरे पास टू हाइड्रोजन अभी भी है। That means यहाँ पे क्या होगा, ओ एच, और यहाँ पे भी क्या होगा, ओ एच, जो बचा हुआ उसे आप इसे सेटिस्फाई कीजिए। तो हम बोल सकते हैं ये किसका स्ट्रक्चर हुआ, H three P O four का। इसी का नाम है फॉस्फोरिक एसिड, फॉस्फोरिक एसिड, या तो फिर इसे ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड भी बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा, क्या, ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड। एक चीज और यहां पे पूछता है बेसिसिटी, क्या पूछता है? बेसिसिटी। तो देखिए इसका बेसिसिटी क्या होता है, जितना OH ग्रुप फास्फोरस से कनेक्ट होगा उतना OH ग्रुप ये बेस डोनेट कर सकता है H plus, तो उसका क्या होगा? बेसिसिटी। अगर डायरेक्ट फास्फोरस से H connect है तो, तो OH यहां पे डोनेट नहीं करेगा, क्या डोनेट करेगा? OH डोनेट करेगा। तो कितने OH ग्रुप है? 1 2 3, तो इसका बेसिसिटी कितना हुआ? 3 हुआ। ये आपका हुआ A। आइए B number पे S3PO3। तो ध्यान दीजिए ये तो जनरल स्ट्रक्चर है, अभी बता चुके हैं, O, OH, यहाँ पे ये होगा। इस फार्मूला से आप कंपेयर कीजिए, 3 हाइड्रोजन में एक हाइड्रोजन यूज हो चुका है, 2 ऑक्सीजन में 2 ऑक्सीजन यूज हो चुका है, बचा क्या है? 2 हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। That means एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन OH लगा दीजिए, लेकिन अभी भी एक हाइड्रोजन, तो यहाँ पे क्या होगा? H होगा। इसका नाम क्या होता है? Phosphorus acid. क्या? फॉस्फोरस एसिड, या इसे ऑर्थोफॉस्फोरस एसिड बोलते हैं। इसका बेसिसिटी कितना होगा? था कितने OH ग्रुप आपको दिख रहा है? 2 OH ग्रुप, तो इसका बेसिसिटी क्या होगा? ये बेसिसिटी बहुत बार पूछा है, तो बेसिसिटी कितना होगा? 2 होगा। आइए नेक्स्ट सी, सी क्या है? PCl5, PCl5। तो देखिए चलिए इसका स्ट्रक्चर को हम लोग देखते हैं। PCl5 देखिए किस टाइप का ये स्ट्रक्चर होता है। चलिए PCl5 यानी एक क्लोरीन यहां पे होगा, एक क्लोरीन यहां पे होगा, ये एक क्लोरीन, क्लोरीन और ये एक क्लोरीन। ये स्ट्रक्चर होगा किसका? PCl5 का। इसका नाम क्या होगा? Trigonal bipyramidal, trigonal bipyramidal, trigonal bipyramidal. आप इसे इस टाइप से यहां पे दिखा सकते हैं, ये, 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 ये इसका स्ट्रक्चर हुआ। नेक्स्ट क्या है देखिए, XeO3, XeO3। तो देखिए XeO3, Xe एक ऑक्सीजन, दो और ये एक तीन, तीन ऑक्सीजन। लेकिन जेनॉन के आउटर मोस्ट में कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं? 8, 2 2 4 2 6, 6 तो यूज हो चुका है, एक यहां पे बचा हुआ है, तो उसे हम क्या दिखाएंगे? लोन पेयर दिखाएंगे। तो ये क्या होता है? पिरामिडल। क्या होता है? पिरामिडल। ये सब ज्योमेट्री हम बता रहे हैं, ये सब पूछता है एग्जाम में। क्या होता है? पिरामिडल। नेक्स्ट एक बचा हुआ है, क्या है इसमें? XeOF4। क्या है? XeOF4।
X E O F four. तो देखते हैं इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। तो एक्स ई, ये हुआ X E O F four. तो ध्यान दीजिए, या तो फिर चलिए शेप में देखते हैं हम, और चलिए एफ फोर आ जाइए। ये आपका क्या हुआ, फ्लोरीन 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 फ्लोरीन, ठीक है। एक ऑक्सीजन अभी भी है तो यहां पे होता है ये ऑक्सीजन, ठीक है, और यहां पे एक होता है लोन पेयर। ये ज्योमेट्री किसका हुआ, X E O F four का। अगर इसका नाम देखें तो क्या होता है, स्क्वायर पिरामिडल ज्योमेट्री। क्या होगा, स्क्वायर पिरामिडल। तो ये आपको जो अभी हम ज्योमेट्री बता रहे हैं इन सब का ज्योमेट्री भी पूछता है। तो ये आपका था क्वेश्चन नंबर 17। आइए क्वेश्चन नंबर 18 पे, what is mole fraction. Mole fraction क्या होता है, तो ध्यान दीजिए मोल फ्रैक्शन क्या है। मोल फ्रैक्शन एक रेशियो है नंबर ऑफ मोल का, जिसका मोल फ्रैक्शन निकालने के लिए बोलेगा उसका नंबर ऑफ मोल को एबव में रखेंगे, बाय डिनोमिनेटर में टोटल नंबर ऑफ मोल। लेकिन याद रखिए मोल फ्रैक्शन एक रेशियो है नंबर ऑफ मोल का, तो इसका कोई यूनिट नहीं होता है। तो समझिए मोल फ्रैक्शन क्या है। Mole fraction the ratio of the number of moles of one component to the total number of moles all of the component in the solution. और हमेशा याद रखिएगा जब भी मोल फ्रैक्शन आप निकालिएगा तो मोल फ्रैक्शन का जो वैल्यू आएगा हमेशा 1 और 0 के बीच में आएगा, लेकिन जितना भी मोल फ्रैक्शन होगा सबको ऐड कीजिएगा तो हमेशा क्या आएगा, 1 आएगा। तो देखिए the sum of mole fraction of all the component in solution is always be equal to 1। जैसे मान लीजिए एक यहाँ पे आपको सॉल्यूशन दिया हुआ ए और बी का, मान लेते हैं मोल्स ऑफ सॉल्यूट, यहाँ पे सॉल्यूट मेरा ए है जिसका number of mole N A है, और सॉल्वेंट मेरा यहाँ पे बी है जिसका नंबर ऑफ मोल्स क्या है, एन बी। तो अगर हमको मोल फ्रैक्शन निकालने ए का बोलेगा तो मोल फ्रैक्शन ऑफ ए क्या होगा, number of mole of A by number of mole of N A plus N B. तो ये फॉर्मूला होता है किसका, मोल फ्रैक्शन का। यहीं पे आपका सेकंड क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, what is the mole fraction of glucose in 10% W by W glucose solution. देखिए क्वेश्चन में मोल फ्रैक्शन ग्लूकोज का निकालने बोला है और दिया क्या है, 10% of glucose W by W. इसका मीनिंग क्या होता है, ten percent, 10% W by W glucose का मीनिंग है कि 10 ग्राम ग्लूकोज डिसॉल्व है 100 ग्राम सॉल्यूशन में। समझिए देखिए 10% W by W glucose solution means 10 gram of glucose dissolve in 100 gram solution. तो अगर हम बात करें मास ऑफ ग्लूकोज को हम M1 मान लिए तो कितना है 10 ग्राम, 100 ग्राम सॉल्यूशन है तो सॉल्वेंट वहां पे क्या है, वाटर है, तो टोटल सॉल्यूशन क्या है 100 ग्राम, उनमें 10 ग्राम ग्लूकोज है तो सॉल्वेंट कितना होगा 100 माइनस 10 that means 90 ग्राम। तो मास ऑफ वाटर यानी कितना होगा 90 ग्राम। अब हमको निकालना है मोल, तो मोल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, given mass by molar mass, given mass by molar mass. तो मोल्स ऑफ ग्लूकोज क्या होता है, 10 मोल्स मास कितना दिया है 10 ग्राम, और ग्लूकोज का मोलिकुलर मास कितना होता है 180। आप पढ़े होंगे C six H twelve O six, इसका मोलिकुलर मास निकालिए, कार्बन का कितना 12, कितने कार्बन है 6, प्लस हाइड्रोजन का 1, कितने हाइड्रोजन है 12, प्लस ऑक्सीजन का 16, कितने ऑक्सीजन है 6। इसे आप जब सॉल्व कीजिएगा तो क्या आएगा 180 आएगा। तो वही यहाँ पे लिखे हैं given mass by molecular mass, zero zero cut गया, क्या बचा वन बाई एटी, जो क्या होगा 0.56। इसी टाइप से मोल्स ऑफ वाटर निकालते हैं, तो गिवन मास, वाटर का मास कितना 90 ग्राम, 90 बाय मोलिकुलर मास, तो एच टू ओ, तो एच टू ओ का मोलिकुलर मास कितना होगा 18 ग्राम, कितना होता है 18 ग्राम। वही यहाँ पे लिखे 90 बाई 18 that is 5। तो नंबर ऑफ मोल्स ग्लूकोज का निकल गया, नंबर ऑफ मोल्स वाटर का निकल गया। अब हमको क्या निकालना है मोल फ्रैक्शन ऑफ ग्लूकोज, जिसका मोल फ्रैक्शन निकालना उसके नंबर ऑफ मोल को एबव में रखेंगे बाय क्या टोटल नंबर ऑफ मोल। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ ग्लूकोज को एक्स वन अगर हम माने तो number of mole of glucose कितना कितना निकला है 0.56 by total number of mole, तो ग्लूकोज का 0.56, वाटर का 5, जब इसे हम सॉल्व किए तो कितना आएगा 0.011 ग्राम, सॉरी 0.011, क्योंकि मोल फ्रैक्शन का कोई यूनिट नहीं होता है, क्योंकि ये रेशियो होता है नंबर ऑफ मोल का। अब समझिए यहाँ पे तो दिया हुआ नहीं है, लेकिन मोल फ्रैक्शन आपको वाटर का भी बोल सकता था। तो अगर हम यहाँ पे निकालना चाहें क्या mole fraction of water, mole fraction of water यानी H2O, तो अभी हम आपको क्या बताएं कि total number of mole fraction हमेशा क्या होता है 1, यहां पे दो ही नंबर ऑफ मोल्स है। तो अगर ग्लूकोज का मोल फ्रैक्शन 0.011 है तो वाटर का मोल फ्रैक्शन कैसे निकालेंगे, 1 में इसे हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो 1 माइनस 0.011 इसे सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, कितना आया 0.989। ये होगा मोल फ्रैक्शन किसका, वाटर का। मोल फ्रैक्शन के लिए आप फिर से ये फॉर्मूला आपको यूज करने का जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि दो ही का मोल फ्रैक्शन निकालना था, एक का निकाल चुके तो दूसरे का क्या करेंगे, 1 में उसे सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो दूसरे का मोल फ्रैक्शन निकल जाएगा। तो ये थोड़ा छोटा सा कंसेप्ट था इस क्वेश्चन में। चलिए अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Identify P Q R S and T in the following reaction. First में क्या है, सी एच थ्री, ध्यान दीजिए, C H three C O H किससे रिएक्शन कर रहा है, S O C L two. याद कीजिए S O C L two आप कहां पे पढ़े हैं, first chapter halo alkane halo arene में, प्रिपरेशन ऑफ हेलो अल्केन में जो अल्कोहल से ओ एच जाता था, यहां पे वही होगा, इस एसिड से क्या होगा, ओ एच यहां से जाएगा। देखिए हम इसे क्या ऐसे लिख सकते हैं, सी ओ ओ एच, यहां से ओ एच निकलेगा और सी एल कनेक्ट होगा, तो ये क्या बना, C H three C O C L, ये बना। ये मेरा क्या हुआ, पी, ये मेरा क्या है, पी है, लेकिन इसका नाम क्या होगा, एसिटाइल क्लोराइड। क्या होगा, एसिटाइल क्लोराइड। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, इसे हम फर्दर रिएक्शन किसे करा रहे हैं, H two P D B A S O four. याद कीजिए ये किसका रिएजेंट है, ये आपका रिएजेंट किसका है, रोजेनमंड रिडक्शन का। किसका, रोजेनमंड रिडक्शन का। तो सेकंड देखिए, जब मेरा पास P मिल चुका है C S three C O C L, ये हम लोगों का क्या है, P, इसे हम रिएक्शन करा रहे हैं H2, क्या है, P D B A S O four. ये कौन सा रिएक्शन है, रोजेनमंड, रोजेनमंड रिडक्शन। याद कीजिए यहां पे क्या था, ये प्रिपरेशन ऑफ एल्डिहाइड था, प्रिपरेशन ऑफ एल्डिहाइड, यानी यहां पे क्लोरीन निकलेगा तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, C H three C O, और यहां पे क्या आएगा, H आएगा। यही आपका प्रोडक्ट क्या है, Q है। क्या है, Q। इसका नेम क्या होगा, इथेनॉल। दो कार्बन है तो दो कार्बन के लिए इथ, एल्डिहाइड के लिए अल, इथेनॉल। तो ये आपका था क्या, P and Q। अब यहां से आप क्या, क्या पूछ रहा है, आर क्या होगा। देखिए आर को यहीं पे हम सॉल्व करते हैं, C H three C H two C W H, first में क्या है, C L two red phosphorus, और सेकंड क्या है, एच टू ओ। तब प्रोडक्ट क्या दे रहा है, आर दे रहा है। देखिए इस कैटलिस्ट से आप क्या पहचान रहे हैं, ये जो कैटलिस्ट यहां पे जो रिएजेंट यूज किया गया, याद कीजिए एक बहुत ही फेमस रिएक्शन था एच बी जेड रिएक्शन। क्या था, एच बी जेड रिएक्शन। ये हम किसका बात कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर टू का बी का बात कर रहे हैं। यहां पे क्या था, अल्फा कार्बन, एक एसिड में जो अल्फा कार्बन होता है उससे हाइड्रोजन निकलता है और हेलोजन ग्रुप ऐड होता है। तो यहां पे देखिए ये सी है, ये मेरा क्या है, अल्फा कार्बन है। तो इस अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन बाहर जाएगा और यहां पे क्या आएगा, क्लोरीन कनेक्ट होगा। तो आपका आर क्या होगा, इसी में चलिए बनाते हैं, C H three सी, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन निकल जाएगा, वहां पे क्लोरीन आएगा, तो ये क्या हुआ सी एल और ये सी ओ एच। तो ये आपका कौन सा प्रोडक्ट है, आर है। कौन सा प्रोडक्ट, आर। अगर इसका आप नाम देखना चाहें तो वन टू थ्री, तो क्या हुआ टू क्लोरो, इसका नेमिंग क्या होगा two chloro, three carbon three के लिए प्रॉप, सिंगल बॉन्ड के लिए ए एन, और एसिड है तो ओइक एसिड। तो इसका नाम क्या हुआ टू क्लोरो प्रोपेनोइक एसिड। ये था क्वेश्चन नंबर बी। आइए सी में देखते हैं, C H three C O C H three Z N H G S C L. फिर से देखिए, कहने का मतलब यहां पे आप देखें जितना भी कन्वर्ट करने के लिए दिया है सब नेमिंग रिएक्शन से था। फर्स्ट में क्या था रोजेनमैन रिडक्शन, बी में क्या था H V Z reaction, third आप देखिए यहां पे आपको फिर से एक नेमिंग रिएक्शन है, और ये कौन सा नेमिंग रिएक्शन है, क्लेमेंसन रिडक्शन। क्लेमेंसन रिडक्शन में क्या होता है आप थोड़ा सा कंसेप्ट समझिए। C double bond O carbonyl group में जब हम लोग रिएक्शन कराएंगे Z N H G, Z यानी जिंक अमलगम एच सी एल, तो होता क्या है ये सी एच टू ग्रुप में कन्वर्ट होता है। किसमें कन्वर्ट होता है, सी एच टू ग्रुप में, और इसी को हम लोग बोलते हैं क्लेमेंसन रिडक्शन। क्या, क्लेमेंसन रिडक्शन। तो यही रिएक्शन आपका क्या है सी में। तो देखिए क्या होगा क्वेश्चन यहाँ पे, सी क्या है C H three C O C H three, यहाँ पे कैटलिस्ट हम लोग क्या ले रहे हैं zinc amalgam Z N H G plus H C L. तो यहाँ क्लेमेंसन रिडक्शन होगा, ये C O group C H two में कन्वर्ट हो जाएगा और प्रोडक्ट देगा C H three C H two C H three. ये क्या बना, प्रोपेन। क्या बना, प्रोपेन। तो ये आपका प्रोडक्ट क्या है, एस है। क्या है, एस। नेक्स्ट देखिए क्या है, C H three C H O H C N. यहाँ पे देखिए एच सी एन और किसमें हम लोग रिएक्शन करा रहे हैं, एल्डिहाइड में। तो ये किस चैप्टर से, एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड में केमिकल प्रॉपर्टीज किसका, एल्डिहाइड का। जब एच सी एन ऐड करते हैं तो क्या देता है, साइनोहाइड्रिन प्रोडक्ट देता है, साइनोहाइड्रिन देता है। तो ये तो इजी रिएक्शन है। आ जाइए सी एच थ्री सी, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, एच एल्डिहाइड है, ये किससे रिएक्शन कर रहा है, एच सी एन से, एच सी एन। तो याद कीजिए यहाँ पे प्रोडक्ट क्या देता है, देखिए क्या देगा, सी, ये C H three H C, sorry इसी से कनेक्ट है यहाँ पे, जब ये ब्रेक होगा तो होता क्या, ध्यान दीजिए, ये इधर शिफ्ट होगा, सॉरी डबल बॉन्ड ओ, ये इधर शिफ्ट होगा तो यहाँ पे पार्शियल निगेटिव, यहाँ पे क्या होगा पार्शियल पॉजिटिव। ये ब्रेक होगा H plus और ये सी एन माइनस में, तो यहाँ पे क्या आएगा O के साथ निगेटिव, तो निगेटिव पे क्या जाएगा H plus, तो यहाँ पे क्या आएगा OH और यहाँ पे क्या आएगा सी एन। ये क्या होता है साइनोहाइड्रीन, क्या होता है साइनोहाइड्रीन। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 19। तो इस टाइप से आज हम लोग कंप्लीट किए JAC Board का केमिस्ट्री का मॉडल पेपर 2023 का सब्जेक्टिव क्वेश्चन। मिलते हैं नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ। Thank you.